Hi Guys, Welcome or Welcome back to my channel. So, आज की वीडियो होने वाली है रिव्यू वीडियो, इसमें आपको लोटस का एक नया प्रोडक्त रिव्यू करके दिखाने वाली हूँ, as you know, I love lotus प्रोडक्त और उनकी संस्क्रीम मेरी the favorite है, so जो मैं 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 जल यूज करती थी पहले, उसी का एक न्यू आपको पता है कि मुझे लोटस का जो मैट जल वाला वर्जन है बहुत ज्यादा पसंद है इस वाइटमिन C मैट जल कंटेंस SPF 50, PA++++, UVB and UVA protection with broad spectrum पाकेजिंग की बाद कर लिए जाए अगें मुझे बहुत अच्छी लगती है इस तरह के tube bottles सो अगें सेम वैसी ही पाकेजिंग है जैसे आपकी नॉमल मैट जल की है उसी तरह से दिखता है सो ये product contain करता है 75 grams of quantity और ये detail करता है आपको 475 rupees तो आप देख सकते इसमें सामने लिखा है ये normal to oily skin type वालों के लिए है वैसे मैं इसको all skin types के लिए suggest करती हूँ आगे आप देखना क्यों तो सबसे पहले मैं आपको इसका texture दिखा दूँ तो काफी flowy इसका texture है बट काफी ज्यादा light weight है आप देख सकते हैं हलका सा लग रहा है कि इसमें थोड़ा सा tint है बट इस not tinted it's clear मैं आपके सामने इसको blend कर रही हूँ तो आप देख सकते हैं ये बिलकुल भी कोई white cast नहीं दे रहा है मुझे कोई भी ये shine नहीं रहेगा धिरे धिरे ये बिलकुल matte हो जाएगा so this SPF is anti-pollution this doesn't contain any parabens it contains vitamin C जो आपके skin को बहुत अच्छे से brighten up करने में help करेगा आपके face भी अगर कोई भी मतलब pimple के दाग है उन्हें कम करने में help करेगा so अगर इसकी बात कर ली जाए it does have a fragrance of orange and it smells so divine आप देख सकते हो इसमें सामने सारी details mentioned है वैसे इसकी बाक में सारी details mentioned है ये इसी तरह से आता है बाहर से जैसे आपने देखा होगा most of the times जो lotus की packaging होती है वो minimal होती है तो इसके बाहर से कोई extra cardboard packaging नहीं है so मुझे इस mad gel की सबसे चीज ये लगी अगर आपको वो दो steps करना पसंद नहीं है कि पहले आप अलग से SPF लगा लो फी moisturizer लगा लो क्यूंकि इसमें kakadu plum है जो आपकी skin को काफी अचे से hydrate करता है अलग से moisturizer यूज करना नहीं पसंद तो आप directly से use कर सकते हो ये आपके face को अचे से hydrate करेगा उसके साथ साथ आपके face को sun से बचाएगा आपके face को brighten up करेगा आपको गोरा नहीं करेगा ऐसा कुछ नहीं है बट आपके skin पे अगर कोई भी दाग है या कुछ है आपकी skin dull हो रह अगर आप इसे यूज करना भी उतना ही यह जैसे आप नॉमल अपनी sunscreen लगाते हो तो आप लगा सकते हो और अगर आप sun में बहुत जादा जाते हैं तो एवरी 2 आर्स के बाद आप इसे अजिए कर सकते हैं अगर आप पो लगता है कि अगर आप sports person है बहुत जादा संद में सकते हैं अगर आप को अच्छी SPF ढूंड रहे हो विचिस फॉर और इसमें अपनी skincare प्रोपर्टीज हो आपकी मौशराइजिंग प्रोपर्टीज हो आपकी skin को sun से प्रोडेक्ट करें उसके साथ साथ आपके face को ब्राइटन अप करें तो आप डेफिनिटी इस प्रोड़क कर सकते हो याद आई that about this video I hope आपको यह पसंद आई होगी so make sure आप में चैनल को सब्सक्राइब करें इस वीडियो को लाइक करें अगर आप भी इस प्रोड़क्ट को बाइख करना चाहते हैं इसका बाइंग लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स मिल जाएगा तो याद आ about this video मिलते नेक्स वीडियो में see you next time bye bye